NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे COVID-19 के बारे में और इसको दुनिया कैसे देख रही है और हम हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में इसको किस निगाह से देख रहे हैं। अब जानते ही हैं कि हमारे यहाँ लॉकडाउन है इस वक्त और करीब 50 देशों में कोई ना कोई किस्म का लॉकडाउन इस वक्त है। तो क्यों इतने सारे लॉकडाउन हो रहे हैं, इसको समझने के लिए देखना पड़ेगा किस रफ्तार से COVID-19 दुनिया में बढ़ रहा है। पहला 67 दिन में हमको 1 लाख इन्फेक्शन देखने को मिला, उसके बाद 11 दिन में ये इन्फेक्शन 2 लाख हो गया और 6-7 दिन में ये इस वक्त 4 लाख के लगभग पहुंच चुका है। इसका मतलब इस रफ्तार जो है वो हर एक हफ्ते में डबल होने की संभावना दिख रहा है। अगर इस रफ्तार से बढ़ा तो हमें करीब तीन साढ़े तीन हफ्ते में हमें लगता है कि हम एक बहुत बड़े पैमाने में इसका फैलाव, फैलाव देखेंगे। तो ये कैलकुलेशन अगर हम अब देखें कि हर हफ्ते में डबल कर रहा है, इसका मतलब अगले हफ्ते तक हम 1 बिलियन संख्या पहुंच जाएंगे कि यानी में 10 लाख, और इस रफ्तार से अगर चला तो लगता है 10 हफ्ते में 1 बिलियन की मतलब दुनिया के एक सातवां हिस्सा किसी ना किसी तरह से कोविड की बीमारी में फंसेगा। अगर इस इतना बड़ा पै-, इतने बड़े पैमाने पर इसका फैलाव होता है तो करीब 13 मिलियन लोग, मतलब 1.3 करोड़ लोग इसमें मरने की संभावना इसमें है। अगर WHO और चीन की आंकड़े देखें तो लगता है कम से कम इस संख्या की मृत्यु होने की संभावना है। यह इसीलिए सब देशों को ये महसूस हो रहा है इस वक्त कि कोविड एक बहुत बड़ा संकट है और जिसके लिए कड़ी कार्रवाई करनी पड़ेगी। हमारे यहाँ मोदी सरकार ने लॉकडाउन घोषणा किया 3 हफ्ते का। तो लॉकडाउन अगर किया है तो क्या हमारे पास और भी चारे चारा क्या था? तो पहली बात जो हम बहुत दिन से कहते आए हैं कि अगर, अगर हमारे पास टेस्टिंग का संभावना होता, बड़े पैमाने पे टेस्टिंग करना संभव होता, तो पूरा देश को लॉकडाउन ना करके हम कुछ हिस्सों में लॉकडाउन कर सकते थे जहां पर इसको लगता है कि कम्युनिटी स्प्रेड कि समाज के अंदर कुछ हिस्सों में ये COVID-19 फैला हुआ है। पर क्योंकि अभी तक हमारे यहाँ पर टेस्टिंग बड़े कम संख्या में हुई है, भारतवर्ष अगर मिलियन के हिसाब से देखा जाए तो भारतवर्ष का संख्या टेस्टिंग में दुनिया में सबसे कम आंकड़ों में से है। तो इसको देखते हुए सरकार के पास इस वक्त और कोई चारा नहीं था। क्या पहले टेस्टिंग बढ़ा सकते थे? ये तो खैर इतिहा-, ऐतिहासिक बात हो गई है। इस वक्त इस टेस्टिंग किट जितने कम है हमारे पास, उसको देखते हुए लॉकडाउन के अलावा सरकार के पास कोई चारा लगता नहीं था, क्योंकि हम जो मॉडल कर चुके हैं इस चीज़ को, मैं, मैं और मेरा साथी, ख़ासतौर के मेरा साथी बापा सिन्हा ने कुछ मॉडल्स इसके किए हैं और उसे जो साफ नज़र आता है कि 3 हफ्ते के लॉकडाउन के अलावा इस वक्त संख्या घटाने का भविष्य के इन्फेक्शंस का और कोई चारा नहीं था। पर ये काफ़ी नहीं है, क्योंकि ठीक है आज आपने इसको जो बला आपके ऊपर है उसको टाल दिया आपने, पर वो अगले 2 महीना 3 महीना में फिर आने वाला है, तो आप क्या करेंगे? तो इसके लिए साफ है कि हमारे टेस्टिंग की ताकत संख्या बहुत बढ़ानी पड़ेगी। पहला काम तो ये है कि टेस्टिंग किट्स हमें तो बाहर से लाए, ये तो देश में मैन्युफैक्चर करें। Pune institute of national institute of virology ने टेस्ट किट्स बनाए हैं, इसको बड़े पैमाने पे दूसरे प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर को देना चाहिए इसको बनाने का, और जो कंपनियां इसके बारे में आगे आ रहे हैं उसको टेस्ट करके उनको किट्स बनाने की क्षमता हमें ऐड करनी चाहिए, तभी हमारे पास काफ़ी संख्या में टेस्ट किट्स होगा। लोगों को सिखाना पड़ेगा कैसे इस्तेमाल करें, कैसे ये टेस्ट की जो प्रक्रिया है वो कैसे किया जाए, और टेस्ट में जो होता है, जो थ्रोट स्वॉब या नेज़ल स्वॉब होता है, तो उसको कैसे टेस्ट सेंटर्स में पहुंचाया जाए बिना पेशेंट को वहाँ लिया जाए, क्योंकि पेशेंट वहाँ जाएगा तो फैलाव बढ़ेगा। ये सब चीज़ें हमें करने की ज़रूरत है, जो चीन में, कोरिया में, जापान में हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि असंभव है। ये करने के लिए हमें पॉलिटिकल विल चाहिए और मशीनरी को तैयार करना पड़ेगा इस काम को करने के लिए। दूसरी बात, हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हम इस फैलाव को कैसे पकड़ें। इसका मतलब कहाँ कहाँ पर ये केसेस आ रहे हैं, नए केसेस आ रहे हैं, उसकी भी छानबीन होनी चाहिए। हमारे पास ऑलरेडी अस्पताल और दूसरे जगहों पे एक सर्वेलेंस प्रोग्राम है जो फ्लू का सर्वेलेंस करता है, जो फ्लू से जो लोग अस्पताल आते हैं उसकी सर्वेलेंस करता है, और जो अनयूजुअल फ्लूज है उसकी छानबीन इसके तरह, क्योंकि ये पहला सिम्टम जो आएगा लगता है इन्फ्लुएंजा ही है, तो उसको उस तरह से एक अनयूजुअल फ्लू को इसे डिटेक्ट करना थोड़ा सा ही हमें रीटूल करना पड़ेगा। एग्जिस्टिंग जो प्रोग्राम हमारा इन्फ्लुएंजा सर्वेलेंस का है उससे हम कर सकते हैं।
दूसरी बात, हमारे पास सार्स का भी एक प्रोग्राम था जिसको भी हम इसको रिवाइटलाइज कर सकते हैं। तो इसके ज़रिए अस्पताल में कौन-कौन से पेशेंट्स आ रहे हैं जो कोविड होने की संभावना है उसको हम देख सकते हैं और उसको तुरंत उस कम्युनिटी कहाँ पर ये फैलाव हो रहा है उसको हम पकड़ सकते हैं और वहाँ पर एक्सटेंसिव टेस्ट करने की ज़रूरत है। दूसरी बात, हमारे पास जो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको उस सैंपल सर्वेस करते हैं, एनएसओ है, इनके ज़रिए रैंडम टेस्टिंग, स्टैटिस्टिकल मेथड्स, वैज्ञानिक मेथड से इसको करने से हम बहुत जल्दी पकड़ पाएंगे कहाँ कहाँ इसका फैलाव हो रहा है और उससे भी हम एक अंदाज़ा लगा पाएंगे देश में किस रफ्तार से ये फैल रहा है। तब हम ये भी तब सिलेक्टिवली कुछ जगहों को लॉकडाउन करके शायद इसको सीमित कर सकते हैं। दूसरी बात जो हमें इन चीज़ों के अलावा करना पड़ेगा यह यह है कि हमारी दवाई, हमारा वेंटिलेटर्स, जिसको प्रोटेक्टिव प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कहते हैं, अस्पताल स्टाफ के लिए ख़ास तौर से मास्क, बॉडी सूट्स, गॉगल्स, ये सब ग्लव्स, ये सब होनी चाहिए। इसको कैसे हम जल्दी बढ़ा सकते हैं, कैसे इस कैपेसिटी को हम बढ़ा सकते हैं कि तुरंत हम इन चीज़ों को पैदा बनाएं, तो ये हमको हमारी एक सामने एक चैलेंज है जो industries ministry, public sector, private sector मिलके इसको करने की चैलेंज को उठाना चाहिए। इसके साथ साथ वेंटिलेटर्स, एक दिन में वेंटिलेटर नहीं बन सकता, तो हमें देखना पड़ेगा वेंटिलेटर कितना जल्दी बना सकते हैं, क्योंकि इसकी सख्त ज़रूरत पड़ेगी जब लोग बीमार पड़ गए, ख़ास तौर से जो सीरियस पेशेंट्स होंगे। तो वेंटिलेटर्स हमें चीन से भी मंगवाने की ज़रूरत है, क्योंकि चीन इस वक्त मैन्युफैक्चर कर सकता है, उसका इंडस्ट्रीज खुल चुका है, वहाँ लॉकडाउन नहीं है और वहाँ पर इस वक्त वेंटिलेटर वेंटिलेटर्स की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीन से हमें बात करनी चाहिए, सिर्फ वेंटिलेटर्स के लिए नहीं बर बल्कि प्रोटेक्टिव गियर के लिए, टेस्ट किट्स के लिए और दवाइयों के लिए भी, क्योंकि चीन ही इस वक्त ऐसे स्थिति में है ये सब दे सकता है। जो हम वेस्टर्न देशों की तरह हम निगाह लगाते हैं, वो खुद अपना सिचुएशन जिस हालात में है उसके देखकर वो उसको पहले ठीक करेंगे, हमको मदद करने की स्थिति में नहीं है। वहाँ भी चीन ही नए नए चीज़ें पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। ये तो रही दूसरी बात। तीसरी बात, अस्पताल और आपका Quarantine सेंटर्स की ताकत काफ़ी हद तक बढ़ानी पड़ेगी। टेम्पररी मेकशिफ्ट अस्पताल जिसे कहते हैं, बड़े पैमाने पर रफ्तार से हमें खोलना पड़ेगा, इस अंदाज से कि कोविड हमारे साथ कुछ महीने, एक साल, दो साल रहेगा जब तक हम वैक्सीन की आविष्कार नहीं करते हैं। जब वैक्सीन कामयाब होगा तब इस पर हम काबू पाएंगे। अब तो लड़ाई तब तक जारी रखना पड़ेगा। चीन ने रास्ता दिखाया है कैसे ये लड़ाई जीता जा सकता है, हमारी भी कोशिश होनी चाहिए कैसे उस रास्ते पे हम चल सकते हैं, उनसे क्या सीख सकते हैं और कितना हम उसकी ज्ञान का सही इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं चीन ने जो किया है उसी को कॉपी करना है, पर सृजनशील कोई तरीका इस पे अपना अपना चाह अपनाना चाहते हैं ज़रूर कर सकते हैं। हमारे देश बहुत बड़ा है, अलग अलग जगहों पे अलग अलग स्ट्रैटेजी भी हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, पर ज़रूरत इस वक्त है कि सेंटर स्टेट सब एक साथ मिल के वैज्ञानिक ओपिनियंस, मेडिकल ओपिनियन के साथ इसका काम करें, न कि सिर्फ टेलीविज़न पे इसका जंग लड़ा लड़ा जाए। इस जंग को ज़मीन पर लड़ना पड़ेगा, लोगों के बीच में लड़ना पड़ेगा और इसके काफ़ी सोच समझ के प्लानिंग के साथ इसको लड़ना पड़ेगा। जब तक हम जनता को साथ नहीं ले पाएंगे, सिर्फ डंडे से, जो कभी कुछ दृश्य हमें देखने को मिल रहा है कि पुलिस की बल पे अगर हम सोचे लॉकडाउन चलेगा, इस देश के इतना बड़े संख्या को लॉकडाउन करना सिर्फ कानूनी कार्रवाई से संभव नहीं है। इसके लिए लोगों को पूरी सहयोग चाहिए और उसके लिए हमें उस तरह से पॉलिसीज़ भी बनानी पड़ेगी। उस सृजनशीलता की हम अपेक्षा करते हैं इस सरकार से।